आज मैं आपके लिए मैकरोनी की बहुत ही मजेदार स्नेक्स की रेस्पी लेकर आई हूँ, बिल्कुल नई रेस्पी है, आपने आज से पहले कभी नहीं खाई होगी, तो इसके लिए सबसे पहले हमने आपर एक भगोना लिया है, इसमें एक ग्लास पानी गरम होने के लिए र पानी में बबल्स जैसे आपको नजर आ रहे होंगे, यहां पर मैंने ली है, एक कप मैकरोनी, मैकरोनी को हम पानी में डाल देते हैं, और एक स्कून की हर्प से एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे, ताकि तले पर जम से चिपकी न रह जाए, मिक्स करने के बाद इसको हम क लोटू मीडियम ही रखेगा, इससे मैकरोनी कम टाइम में अच्छे से पक जाती है, तो मैकरोनी को पकाते हुए, मुझे लगबग 3-4 मिनट हो चुके हैं, तो लिट को हम अलग करेंगे, और मैकरोनी को एक बार हम अच्छे से चेक कर लेते हैं, तो बस इतना ही चेक करना है कि अगर हम मैकरोनी को मसलते हैं, तो यह आसानी से मसल जाए, इसका मतलब है कि मैकरोनी हमारी पक चुकी है, तो हम यहाँ पर ओबर को करने की जरुवत नहीं है, बस इतना ही हम इसको पकाना है, तो चलिए गैस को हम बंद कर देते हैं, यहाँ पर मैंने एक बरतन में इस्ट मैकरोनी को साइड में रख देते हैं, और इसका जो पानी है, इसको हम अलग फेक देंगे, मैकरोनी को हम ठंडा होने देंगे, जब तक मैकरोनी ठंडी हो रही है, हम एक स्पेशल सॉस बना लेते हैं, जिससे आज हम जो स्नेक्स बनाने वाले हैं, वो सुपर डेस्टी यहां पर मैने तीन चम्मच दही ले लिया है, और यह लिया है, आधा कप मुफली, यह कच्ची मुफली ली है, मैंने, आप यहां पर रोष्टड मुफली का इस्तिमाल भी कर सकते हैं, दो हरी मिर्चे ले ली हैं, और एक तुकड़ा हमने यहां पर अधरक का ले लिया है, तो इने भी हम डाल देते हैं, यहां पर मैंने तीन काजू ले लिए हैं, काजू अप्सिनल है, आपके पास नहीं है तो मट डालेगा, इससे फ्लेबर बहुत ही बढ़ी आता है, ज्यादा नहीं बस तिन चार काजू डाल दें, आदा चमच हम इसमें कच्छे जीरे डालेंगे और स्वादानसार हम इसमें नमक एट कर देंगे, अब हम इसको अच्छे से ग्राइंड कर लेते हैं, तो इक चीज याद रखिए हमें इसमें बिलकुल भी पानी नहीं मिलाना है, क्यूंकि हमने इसमें दही एट किया है, तो यह आसानी से ग्राइंड हो जाएगा, आपको अपको कसम से मज़ा आ जाएगा, इसको खा करकी यह बहुत जादा टेस्टी है, फिलाल हमें इसको ऐसे नहीं खाना है, हम अपने स्नेक्स में इसका इसका इस्तमाल करेंगे, तो मैकरोनी जो है ठंडी हो चुकी है, इसको हम एक मिक्सिंग दोल में ट्रांसफर कर लेते हैं, अब इसमें हम डालेंगे बारी कटा हुआ प्याच, बारी कटा हुआ यहाँ पर हम सिमला मिच भी डाल देंगे, अगर आपके पास गाजर है, मटर है, यह सब चीज़े वाई लेवन है, तो आप इनका इस्तमाल भी आपर कर सकते हैं, यह मैंने लिया है, एक कच्चा आलू, और कच्चे आलू को क्या करेंगे, हम ग्रेटर यानि की कद्दुकस की मदद से कद्दुकस करके डालेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आता है, हम जो स्नेक्स बनाने वाले हैं, बहुत ही क्रिस्पी लगता है, और अंदर से भी सूपर टेस्टी लगेगा, तो हम जैने जैने इसमें बहुत ही चэ्ट-पड़ा मझेदार फलेवर के लिए इसमें मिला रहा है, एक चंमच सांबर मसाला इससे बहुत ही मझेदार एकाँ नहीं है तब आप यहाँ पर चमज पाव भजी मसाला मिला दीजे। तो लीजी हमने सबी चीजों का अच्छे से मिक्स कर लिया है लेकिन इसमें अभी बाइंडिंग नहीं आई है बाइंडिंग से मतलब है कि जो मैक्रोनी है ना उसमें आपस में पकड़ होनी चाहिए तो देखिए मैं इसको इस तरह से कर रही हूं बलुकुल अलग-अलग है इ अगर कौन्स लोर नहीं है तो आप यहां पर चाहल काटर बी डाल सकते हैं बहुत है तो इसमें थोड़ा थोड़ा टेल डालेंगें इसमें फोड़ा तेल अएक हम चाह ए नहीं है तब आप इसको कैसे बनाएंगे मैं वीडियो में ही बातों बातों में आपको बता दूँगी तो चलिए फिलाल तो हम तेल डाल करके तेल को अच्छे से गरम होने देते हैं तेल जो है बड़िया से गरम हो चुका है अब हमने जो मैकरोनी वाला मिशन बना करके रखा हुआ था इसको हम हातों की हेल्प से थोड़ा थोड़ा सा लेंगे और इन खांचों में भरते जाएंगे हातों से इसलिए करना है ताकि यह परफेक्टली सेप में बनी रहें अगर आप चमश से करेंगे न तो अभी मैकरोनी में आपस में पकड़ नहीं बनी है जब तक यह अच्छे से सिकेंगे नहीं तो यह अलग-अलग होने की भी डर रहते हैं तो इस तरह से अच्छे से सिमट करके एक जगाए खांचे में भर जाएंगे तो थोड़ा थोड़ा सा मिशन लेते जाएंगे और खांचों में इनको हम भरते जाएंगे तो हमने इसको अच्छे से खांचों में फिलप कर दिया है और बस अब आप इसको ढख करके बिल्कुल low to medium flame पर दो मिनट के लिए नीचे की तरफ बढ़िया से से शेखने दे दो मिनट हो चुके हैं और इनको हमने नीचे की तरफ बढ़िया से सेक लिया है तो चली इसको पलट करके चैक भी कर लेते हैं तो एक स्पून की हेल्प से इनको हम पलटेंगे तो आप देख सकते हैं कितना प्यारा नीचे की तरफ कलर आ चुका है और बहुत ही क्रिस्पी ये पैन नहीं है तो आप इसको किस तरह से बना सकते हैं तब क्या करें हमने या पर एक चमज कॉन्फलोर मिलाया था ना तो आप जो भी इस्तिमाल कर रहे हैं चावल का अटा या कॉन्फलोर तो आप एक की जगह कम से कम दो से तीन चमज मिलाईएगा फिर आप इनको पकोड़े क तरह कड़ाई में तल सकते हैं उससे क्या है यह तूटेंगे नहीं अभी हमने कॉंसलोर कम मिलाया है जिसकी वजय से अगर हम अभी इनको कड़ाई में तलेंगे न तो यह बिखर जाएंगे और अपम बैन में बिल्कुल भी नहीं बिखरे देख सकते हैं बहुत अच्छी अब मैंने बनाये थे मुझको बहुत पसंद आए तो चलिए अब हम इनको निकाल लेते हैं और इनकी प्लेटिंग कर लेते हैं तो लीजिए तैयार है हमारा मैकरोनी का बहुत ही चतपटा क्रिस्पी मजेदार स्नेक्स इसको हमने नाम दिया है मैकरोनी पीनट बॉल्स आप इसको टोमैटो कैचप के साथ भी खा सकते हैं या सूखा भी खाएंगे तो आपको बहुत अच्छे लगेंगे बिल्कुल यूनिक रेस्पी है एकदम नए तरीके से हमने मैकरोनी को बनाया है तो आप इसको जरूर एक वाइट ट्राइ करिएगा फ्रेंड्स मेरे कहने पर आपको भी बहुत अच्छी लगेगी तो फ्रेंड्स अमीद करती हूं कि आपको आज की रेस्पी अच्छी लगी होगी वीडियो अच्छा लगी तो वीडियो को लाइक से जरूर कर दीजेगा फिर मिलते हैं अगली रेस्पी में तब तक के लिए बाबाई टिक्यार